सबसे पहले मैं बता दूं कि आज कोई भी एक्सपेरिमेंट होने वाला नहीं। आज मैं आपको दिखाने वाला हूं कि मैं जो अपना video बनाता हूं ना, जो भी एक्सपेरिमेंट करता हूं ना, तो वो चीज़ मैं कैसे करता हूं, क्या-क्या मेरे पास सामान है, सारा कुछ आज आपको अपना setup tour दिखाने वाला हूं। क्या-क्या चीज़ें हैं, क्या-क्या चीज़ें लगती है video बनाने के लिए, क्या-क्या सामान रख रखा है, सारा कुछ आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ। कौन सा स्टैंड है, कौन सा माइक है, कौन सा मोबाइल है, सब कुछ मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि किन किन चीज़ों की मुझे ज़रूरत पड़ती है video बनाने के लिए, ठीक है। तो video बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला, पूरा लास्ट तक जरूर देखना और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि आपको पता है कि मैं एक्सपेरिमेंट से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस बनाता रहता हूँ या फिर कोई चीज़ होती है तो उसकी रियलिटी बता बताता रहता हूँ, ठीक है। तो video बहुत इंटरेस्टिंग होना, पूरे video को लास्ट तक जरूर देखना। तो सबसे पहले तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर एक स्टैंड रखा हुआ है, जो कि नॉर्मली छोटा सा स्टैंड है, मतलब सस्ता वाला स्टैंड है। और स्टैंड में देखो यहाँ पर एक मोबाइल लगा रखा है और जिसमें देखो कैमरा चालू है और इसी से video shoot होता है। और नीचे आप देख सकते हो कि करने के लिए लकड़ी का एक छोटा सा मेज़ रख लिया है, जिसको आप पीढ़ा बोल सकते हो, ठीक है। हमारे यहाँ इसको पिढ़वा बोलते हैं। तो इसमें रख रखा, तो जो भी मैं चीज़ें करता हूँ ना तो इसी के ऊपर करता हूँ, क्योंकि अगर नीचे मैं चटाई में करूँगा ना तो कई बार मुझे यहाँ पर रांगा भी यूज करना पड़ता है, कई बार कुछ चीज़ें हीट करनी पड़ती हैं, कई बार ग्लूगन भी यूज करना पड़ता है, तो उसकी वजह से चटाई में दिक्कत हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इसको रख रखा है और जैसे इसमें रेड कलर का पेंट भी करवाया था, लेकिन इसमें देखो रांगा को यूज करते करते हीट करके रखते रखते देखो काला काला सा बीच में हो चुका है, ठीक है। लेकिन इसमें फिर से हो सकता है पेंट हो जाए बाद में। तो ये था मेरा स्टैंड और मोबाइल। और चलो अब मैं अब आपको दिखाता हूँ कि किन किन चीज़ों की मुझे ज़रूरत पड़ती है video बनाने के लिए, कौन कौन सी चीज़ें यहाँ पर मैंने रख रखी है, ठीक है। तो सबसे पहले देखो मैं आगे बढ़ता हूँ, तो सबसे पहले देखो यहाँ पर एक बोर्ड रखा हुआ है, जिसमें कई बार मुझे कुछ चीज़ें मतलब खुद लाइव करके दिखानी पड़ती हैं, कुछ बाइक कई बार कुछ चला के दिखाना पड़ता है, जैसे चार्जर वगैरह लगाना पड़ता है, तो एक बोर्ड यहाँ पर रख रखा है और एक बोर्ड वहाँ पर रख रखा है, क्योंकि कई बार दो तीन चार्जर एक साथ लगाना पड़ता है ना, तो एक बोर्ड कम हो जाता है। तो इसलिए यहाँ पर देखो दो बोर्ड रख रखे हैं तो जिनको मैं आ, कुछ भी करने के लिए यूज करता हूँ। उसके बाद ऊपर आप देखोगे तो एक यहाँ पर देखो ग्लूगन ले रखा है, जो कि मैंने खुद इसको ऑनलाइन मंगवाया हुआ था, तो कई बार ग्लूगन का भी यूज करना पड़ता है, तो यहाँ पर ग्लूगन रखी होती है, तो इसको भी मैं आसानी से यूज कर लेता हूँ। उसके बाद देखो ये रहा आपका सिंपल सा, सबको पता होगा कि ये आपका रंगा है। उसके बाद आगे देख सकते हो यहाँ पर दो कटर हैं, क्योंकि दो इसलिए है क्योंकि एक मैंने ये वाला कटर लिया था, तो इसमें जो स्प्रिंग लगा होता है ना वो पता नहीं कहाँ गया, टूट गया, ख़राब हो गया। इस वजह से फिर से मैंने एक नया कटर ले लिया है, जिसको मैं एक्सपेरिमेंट करने के लिए या फिर जो केबल होता है ना, डोरी होता है, उसको छीलने के लिए, कट करने के लिए इसको यूज करता हूँ, ठीक है। उसके बाद और आगे दिखाता हूँ तो फाइनली आप देख सकते हो दो यहाँ पर मल्टीमीटर भी पड़े हुए हैं। एक मल्टीमीटर पूरी तरीके से मतलब पुराना है, तो इस वजह से वो पूरा ख़राब हो चुका है। ये देखो यहाँ पर अगर मैं इसको चालू करने की कोशिश करता हूँ तो ख़राब हो चुका है, ठीक है। इसलिए देखो मैंने सेम टू सेम उसी टाइप का एक दूसरा मल्टीमीटर ले लिया जो कि सही तरीके से वर्क कर रहा है, क्योंकि इसी मल्टीमीटर का थोड़ा सा ज़्यादा नॉलेज है, इसलिए उसी टाइप का मल्टीमीटर लिया था, ठीक है। क्योंकि इसमें रीडिंग वगैरह सारा कुछ लिखा होता है तो आसानी से पता चल जाता है। आप आगे देख सकते हो यहाँ पर कई सारे देखो यहाँ पर कॉम्पोनेंट छोटे छोटी चीज़ें रखी हुई हैं। यहाँ पर एमसील की दो डिबिया रखी हुई हैं और भी देखो कई सारे यहाँ पर सामान रखी हुई हैं। देख सकते हो यहाँ पर कई सारी चीज़ें हैं छोटी छोटी। सबसे पहले बटन भी देखो यहाँ पर रख रखी हैं और यहाँ पर देख सकते हो इस बॉक्स, इस डिब्बे के अंदर कई सारे कंपोनेंट भी रखे हुए हैं, जो कि आपका वन के रेजिस्टेंस कुछ इस तरीके के, ठीक है। और ये देखो ये इमरजेंसी के लिए बटन है, या फिर जो भी प्रोजेक्ट बनाता हूँ तो उसके लिए बटन यूज करना पड़ता है, जैसे इमरजेंसी टार्च हो गया। ये टू साइड टेप है जिसको आप दोनों तरफ से कुछ भी चीज़ें चिपका के एडजस्ट कर सकते हो। उसके बाद देख सकते हो यहाँ पर ये बटन है जिसमें आप कोई भी चीज़ का धीमा या फिर उसको फास्ट या फिर स्लो कर सकते हो। और इधर देखो कुछ सेल रखे हुए हैं जो कि एक्सपेरिमेंट में यूज होते रहते हैं कुछ इस तरीके के, ठीक है। और ये लिथियम का सेल बैटरी है, पावर बैंक वगैरह में यूज होती है, तो इससे भी कई सारे एक्सपेरिमेंट होते रहते हैं। देखो यहाँ पर कई सारी बैटरियाँ भी रखी हुई हैं, मोबाइल की भी बैटरी रखी हुई है। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ ये जो आपका नाइन वोल्ट का बैटरी होता है ना, उसको यहाँ पर ये एडेप्टर है, उसका मतलब कि इसको आप लगा के उससे आउटपुट करंट ले सकते हो या फिर डायरेक्ट उनको भी चार्ज कर सकते हो, हालांकि वो चार्जेबल नहीं होती हैं। यहाँ पर कुछ एलईडी लाइट की प्लेट भी रखी हो जिसको आप बल्ब में यूज कर सकते हो। और उसके बाद देखो यहाँ पर मैंने दो ऑनलाइन एडेप्टर भी मंगाया हुआ था जो कि यहाँ पर पावर बैंक में यूज होता है, इससे आप आसानी से पावर बैंक बना सकते हो। Then उसके बाद यहाँ पर ये फाइव प्लग है जो कि नॉर्मली इसका यूज नहीं होता, फिर भी रखा रहता है। और यहाँ पर देखो एलईडी लाइट्स भी रखी हुई हैं जो कि आप इमरजेंसी वगैरह में यूज कर सकते हो इन एलईडी लाइट्स का। और यहाँ पर बगल में देखो तो यहाँ पर स्विच रखे हुए हैं जिसको अगर आप इमरजेंसी का प्रोजेक्ट बनाना होता तो यही स्विच आसानी से लग जाते हैं। Then उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि कुछ आरबीजी बल्ब रखे हुए हैं जो कि आपका ये तीन कलर का बल्ब जलता है ना, तो आरबीजी बल्ब भी रखे हुए हैं। और उसके बाद यहाँ पर कुछ कंपोनेंट छोटे छोटे रखे हुए हैं जैसे डायोड हो गया या फिर कुछ रेजिस्टेंस हो गए। उसके बाद यहाँ पर एक मोटर ख़राब रखा हुआ है जो कि बिल्कुल भी नहीं चलता है लेकिन फिर भी रखा है। और ये देख सकते हो यहाँ पर एक लाइटर का है जो कि मैंने आपको इसके अंदर का राज भी बताया था और एक दो एक्सपेरिमेंट भी इससे रिलेटेड करे हुए थे, शायद आप लोगों ने देखा होगा, ठीक है। उसके बाद आप इसके बाद आप देख सकते हो एक बॉक्स और भी आता है, तो इसमें आप देख सकते हो कुछ इसमें भी लिथियम की बैटरी वगैरह पड़ी हुई है और एक स्केल भी पड़ा हुआ जो कि कई बार कुछ चीज़ें नापने के लिए इसका भी काम पड़ता रहता है, ठीक है। उसके बाद अगले बॉक्स में देख सकते हो यहाँ पर कुछ क्यूट सा सामान रखा हुआ है, इसमें देख सकते हो कुछ पंखुड़ी रखी हुई है, ये फेविक्विक हो, क्विक हो गया, और कुछ पंखड़ी रखे हुए हैं जिसमें आप आसानी से इसका फ़ैन बनाने के लिए यूज कर सकते हो। और एक मोटर भी पीवीसी पाइप के अंदर उसमें रखा हुआ है, ठीक है, जिसको आप मोटर बना सकते हो, उसमें पंखा बना सकते हो। उसके बाद आप देख सकते हो तीसरे बॉक्स में यहाँ पर एक फेविकोल रखा हुआ जो कि कई सारी चीज़ें चिपकाने के लिए काम होता रहता है इसका। और एक पेचकस रखा हुआ जिसमें कोई छोटी छोटी आप चीज़ें खोल सकते हो। और एक तो यहाँ पर टेप भी रखा हुआ क्योंकि कई बार कुछ प्रोजेक्ट बनाने के लिए वाइट कलर का टेप चिपकाना होता है जिससे कि चीज़ें मतलब क्लियरली दिखती भी रहे और टेप भी लग जाए। और यहाँ पर केबल भी देखो रखा हुआ है क्योंकि कई बार कई सारे एक्सपेरिमेंट में केबल का भी काम पड़ता रहता है। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर छोटा मोटा काफ़ी सामान रखा हुआ है। यहाँ पर देखो एक सौर ऊर्जा की प्लेट भी रख रखी है ताकि कई सारे एक्सपेरिमेंट में काम देती रहती है। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कई सारे एलईडी बल्ब बल्ब भी ख़राब रखे हुए हैं। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो ऑनलाइन करके मैंने खुद से स्पीकर भी मंगाया हुआ था और एक पहले से स्पीकर रखा हुआ था। कई बार कुछ मैग्नेट वाले अगर एक्सपेरिमेंट करना होता है ना तो ये भी यहाँ पर काम दे देते हैं, ठीक है, मैग्नेट वाले भी काम दे देते हैं। तो यहाँ पर आपने देखा कि काफ़ी सारे यहाँ पर सामान रखा हुआ, छोटी छोटी चीज़ें रखी हुई हैं जो कि एक्सपेरिमेंट में काम आती रहती हैं। और ये सारी चीज़ें एक ही बार में नहीं लिया है, थोड़ा थोड़ा करके ही लिया है, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो, सारा कुछ आपको दिखा दिया। और देखो नाइन बोल्ट बैटरी जो मैंने अभी आपको बताया था ना, तो नाइन बोल्ट बैटरी भी देखो एक बॉक्स यहाँ पर लेके रख रखी है, ताकि जब भी इसका मतलब अभी आने वाले टाइम पर आपको नाइन बोल्ट की बैटरी से रिलेटेड कई सारे एक्सपेरिमेंट आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। अभी हालांकि एक भी एक्सपेरिमेंट इससे रिलेटेड नहीं करे हैं, यहाँ पर सिर्फ लेकर रख रखा है, तो अभी आपको आने वाले टाइम पर इससे रिलेटेड भी कई सारे एक्सपेरिमेंट मिलने वाले हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हो एक बारह वोल्ट की बैटरी भी रखी हुई है, जो कि शायद बाइक की बैटरी है और काफ़ी पुरानी हो चुकी है, तो ख़राब हो चुकी है, इसका कोई वर्क नहीं रखा रहता, फिर भी बैटरी है तो बस रखी है, ठीक है। और उसके बाद मैं आपको एक मेन चीज़ बता दूँ ना कि यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर एक देखो मैंने खुद से मतलब एक बूफर क्रिएट करा हुआ है, बनाया हुआ है, देख सकते हो यहाँ पर एक प्लेट लगी है ना, छोटी सी बिल्कुल प्लेट लगी हुई है, जो कि आपके इस बड़े बूफर के स्पीकर को भी बजा देती है और छोटा सा स्पीकर भी इस बॉक्स के अंदर रख रखा है, ठीक है। और मतलब एक छोटा सा स्पीकर आवाज़ के लिए और एक बड़ा सा पूरा ब्लू जो आपका बूफर दिखाई दे रहा है, इसका पूरा बड़ा स्पीकर ये बजा सकता है, ठीक है। और इसको बजाने के लिए, इसको चलाने के लिए एक छोटी सी नॉर्मल सी आप लिथियम की बैटरी यूज कर सकते हो। इस लिथियम की बैटरी से भी आराम से आप दो तीन घंटा जितना आपको बैटरी चार्ज होगा उसके हिसाब से आप इसको चला सकते हो। और इसको जो सारा का सारा कुछ ये चलता है ना, सिर्फ आपकी इस छोटी सी प्लेट की वजह से चलती है, जो कि मैंने खुद से ऑनलाइन करके मंगवाया हुआ था, जो कि बहुत ही सस्ती मिल जाती है, आपका पचास साठ या फिर सौ रुपये तक की भी मिल सकती है, जो कि बहुत ही कम रकम होती है अगर आपको एम्पलीफायर बनाना है। अगर आप चाहते हो ना कि इसका फुल ट्यूटोरियल आपको चाहिए कि किस तरीके से मैंने सारा कुछ सेट करके बूफर बनाया हुआ है, तो आप मुझे कमेंट नीचे कर सकते हो कि इस तरीके बना के दिखाओ, तो मैं एक नए तरीके से आपको फिर से एक प्रोजेक्ट टाइप का पूरा बना के दिखा दूंगा कि किस तरीके से आप एक प्लेट मंगा करके आराम से घर में एक एम्पलीफायर बना सकते हो, जो कि आपका काफ़ी अच्छी तरीके से बजने वाला, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने खुद से एक लिथियम चा, बैटरी चार्ज करने के लिए तो यहाँ पर एक चीज़ एडेप्टर मंगाया हुआ था, जो कि यहाँ पर लगा हुआ। और इसकी मेन खासियत ये है कि आप जब भी इसका बैटरी मतलब फुल चार्ज हो जाएगा ना, तो ऑटोमेटिकली आपका कट हो जाएगा, मतलब उसमें करंट जाना बंद हो जाएगा। तो ये भी यहाँ पर काफ़ी अच्छी चीज़ यहाँ पर लगी हुई है, जो कि मैंने खुद से इस प्लेट को भी ऑनलाइन करके मंगाया हुआ था, ठीक है। यहाँ पर आपने देखा सारा का सारा कुछ मैंने आपको सामान दे दिखा दिया, जितना भी मेरे पास है सारा सामान दिखा दिया, ठीक है। और आने वाले टाइम पर भी आपको जो भी चीज़ें होगी तो आपको देखने को मिलती रहेंगी। तो अगर आपका किसी भी चीज़ से लेकर कुछ भी डाउट हो, कुछ भी आप उनसे पूछना चाहते हो ना, तो आप इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना, क्योंकि इंस्टाग्राम पर मैं आपको तुरंत ही रिप्लाई दे देता हूँ, ठीक है। इंस्टाग्राम की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगी, वहाँ जाकर आप फॉलो कर सकते हो और कुछ भी यहाँ पर आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हो, जो भी आपका किसी भी चीज़ से लेकर के कुछ भी डाउट हो। तो video आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना। अगर आपको video अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि आपको पता है कि आगे भी आपको इस तरीके से नए नए एक्सपेरिमेंट, नए नए प्रोजेक्ट आपको मिलते रहेंगे, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलो फिर मिलते हैं किसी दूसरे video पर कुछ अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।